की तो धारणा है कि बीजेपी जो है वो सवर्णों की पार्टी है, ठाकुर, ब्राह्मण, भूमिहार जो अपर कास्ट है उनकी पार्टी है। सिर्फ ओबीसी जो है उसमें फुट सोल्जर हैं, वो मेहनत करते हैं, काम करते हैं, भागीदारी नहीं मिलती, ये धारणा है लोगों।
नहीं, ऐसा नहीं है। ये बात सही है क्या कि ओबीसी के वर्कर खूब मेहनत से काम करते हैं और ये भी सही है कि 99% जो ओबीसी वर्ग है वो भारतीय जनता पार्टी का वोटर है और उसको समर्थन करता है।
मेरे साथ डॉक्टर संगीता सोलंकी हैं जो प्रोफेसर भी हैं और जोधपुर की मेयर भी रह चुकी हैं, अभी काउंसलर भी हैं और बीजेपी से राजनीति करती हैं, ओबीसी कम्युनिटी से आती हैं। आज बीजेपी ने एक ओबीसी को लेकर बड़ी बैठक की थी। मेरे कैमरामैन आपको दिखाएंगे, ये भी दफ्तर जो है भारतीय जनता पार्टी पिछड़ा वर्ग मोर्चा का है और संगम लाल गुप्ता जो है वो पिछड़ा वर्ग मोर्चा के महामंत्री हैं और के के लक्ष्मण जो है वो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं पिछड़ा वर्ग मोर्चा के। मैम, राजस्थान में ओबीसी कम्युनिटी तो देश भर में पचास परसेंट से ज़्यादा है, कितनी भागीदारी मिल रही है बीजेपी में?
बीजेपी को राजस्थान में जितनी मिलनी चाहिए उतनी नहीं मिल रही है, फिर भी ठीक है। और वैसे देखा जाए तो ओबीसी राजस्थान में 54% हैं। ये देखा गया है जितनी अपनी आबादी है उसमें 50 से ज़्यादा प्रतिशत ओबीसी का है और उतना ही महिला का है। क्योंकि मैं एक महिला वर्ग ओबीसी से हूँ तो मैं दोनों की बात करती हूँ कि महिला वर्ग को भी पूरा मिलना चाहिए और ओबीसी को भी। और इसके लिए हमारी पार्टी कर रही है संगठन में भी। और आप देखेंगे अभी यूपी के जो चुनाव हुए उसमें ओबीसी और महिला वर्ग को बहुत अच्छा उन्होंने दिया प्रतिनिधित्व और वो जीत कर आए भी हैं।
इस बार राजस्थान में चुनाव होना है, बाकी है। राजस्थान में आप लोग एक बार आती हैं, दूसरी बार हार जाती हैं। बीजेपी फिर congress, congress फिर बीजेपी। congress वहाँ ओबीसी मुख्यमंत्री देती है, बीजेपी की क्या स्ट्रेटजी होगी?
अब ये तो देखिए संगठन जाने, इसका मैं ज़्यादा नहीं कह सकती हूँ, पर ये है क्या कि अब की बार बीजेपी ही है और वो ही रहेगी, क्योंकि बीजेपी हमेशा अंत्योदय की बात करती है, समाज में आखिर पंक्ति में खड़े हुए व्यक्ति तक की बात करती है और उसको पूरे लाभ पहुंचाने की बात करती है।
लेकिन लोगों की तो धारणा है कि बीजेपी जो है वो सवर्णों की पार्टी है, ठाकुर, ब्राह्मण, भूमिहार जो अपर कास्ट है उनकी पार्टी है। सिर्फ ओबीसी जो है उसमें फुट सोल्जर हैं, वो मेहनत करते हैं, काम करते हैं, भागीदारी नहीं मिलती, ये धारणा है लोगों।
नहीं, ऐसा नहीं है। ये बात सही है क्या कि ओबीसी के वर्कर खूब मेहनत से काम करते हैं और ये भी सही है कि 99 परसेंट जो ओबीसी वर्ग है, वो भारतीय जनता पार्टी का वोटर है और उसको समर्थन करता है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी राष्ट्र की बात करती है, राष्ट्र के विकास की बात करती है। और अभी जो 2014 से हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी बने, वो भी ओबीसी वर्ग से हैं और बहुत पिछड़े वर्ग से हैं, घांची साहू समाज से हैं। और मुझे बहुत गर्व है कि वो इतनी छोटी जाति से है और इसका भी गर्व है कि मैं भी उन्हीं के वर्ग की एक छोटी सी कार्यकर्ता हूँ, जो 1990 से पार्टी में कार्य कर रही है और पार्टी पूरा महिला और ओबीसी वर्ग को महत्व देती है। इसी के अंतर्गत मुझे अभी राष्ट्रीय ओबीसी कार्यकारिणी में सदस्य बनाया है और दिल्ली की सह प्रभारी बनाया है प्रदेश की। मैं यही कहूँगी कि मैं इसमें पूरी मेहनत करूँगी और क्योंकि मैं राजस्थान से हूँ तो वहाँ भी जो अगले साल 2023 में चुनाव है, उसमें पूरी मेहनत करेगी हमारी ओबीसी की टीम और भारतीय जनता पार्टी का मुख्यमंत्री वहाँ पे होगा। और उसी तरह से दिल्ली में भी हम पूरी टीम के साथ काम करके जो kejriwal और अशोक जी तुष्टिकरण की राजनीति कर रहे हैं और देश में बंटवारा का काम कर रहे हैं और झूठे वादे करते हैं, उनके खिलाफ लड़के दोनों जगह हमारी पार्टी मुख्यमंत्री बनाएगी।
आप मेयर भी रही हैं जोधपुर की
हाँ, रही हूँ मैं।
और अभी भी कॉलेज में पढ़ाती हैं।
मैं कॉलेज में भी पढ़ाती हूँ और अभी मैं जोधपुर उत्तर के वार्ड नंबर तैंतीस से काउंसलर हूँ और मुझे पार्टी ने मेयर का चुनाव भी लड़ाया था, पर क्योंकि बहुमत नहीं था, इस वजह से मैं अभी ऐसे काउंसलर काम कर रही हूँ वहाँ की जनता का और पार्टी संगठन में मैं वहाँ जिला उपाध्यक्ष।
आप तो कॉलेज में भी हैं, तो कॉलेज में कितनी संख्या बढ़ी है S C S T O B C की?
किस वे में आप कह रहे हैं?
छात्रों के रूप में, पीएचडी स्कॉलर के रूप में, डॉक्टर, इंजीनियर, प्रोफेसर के रूप में।
आप देखेंगे एक ऐसा समय था आज से करीब समझिए दस एक साल पहले कि अन्य पिछड़े जाति के महिला स्पेशली बहुत कम पढ़ी लिखी थी, उच्च शिक्षा नहीं थी। आप गिन गिने मिने लोगों को देखते थे। मैं भी केमिस्ट्री में पीएचडी हूँ और आरपीएससी सेलेक्टेड हूँ, पर मैंने वो नौकरी छोड़ के यूनिवर्सिटी में, जयनारायण व्यास यूनिवर्सिटी जोधपुर में ऐसे गेस्ट फैकल्टी 22 साल से काम कर रही हूँ। तो
जब 22 साल से गेस्ट फैकल्टी हैं, परमानेंट नहीं हुआ।
सर ऐसा है कि मैंने पीएचडी करी, उसके बाद 22 साल तो वहाँ पे सिलेक्शन हुए नहीं, और 2013 में वहाँ पे सिलेक्शन हुए थे। उस टाइम congress अशोक गहलोत जी की सरकार थी। मैं असिस्टेंट प्रोफेसर और एसोसिएट प्रोफेसर दोनों के लिए एलिजिबल थी और मैंने दोनों इंटरव्यू दिया, पर वहाँ पे इतना भ्रष्टाचार हुआ और उनके congress की सरकार ने वहाँ पर भी भ्रष्टाचार करके किया, और हम जैसे जो आज 22-22 साल से वहाँ पे काम कर रहे हैं, मैं नहीं हूँ, ऐसे बहुत से वहाँ के कैंडिडेट थे, उन सबको नहीं लिया और जो जस्ट एमएससी करके पीएचडी कर रहे हैं उन लोगों को उन्होंने सेलेक्ट कर लिया।
आज मैं बीजेपी के ओबीसी की बैठक में गया था और वहाँ मैंने बहुत सारे लोगों से बात की जो ओबीसी कम्युनिटी के थे, तो उन्होंने कहा कि जो ओबीसी रिप्रेजेंटेशन की बात करते हैं, जो ओबीसी लीडरशिप वाली पॉलिटिकल पार्टियाँ हैं, उसके दरवाजे बंद हैं दूसरों के लिए, ओबीसी के लिए। शेड्यूल कास्ट की पार्टियों में भी यही स्थिति है। तो आखिर जो पॉलिटिकल, जो लोग पॉलिटिकली मोटिवेटेड हैं, जो वो जाए तो कहाँ जाएँ? और बीजेपी इसी को साध रही है और बहुत तेज़ी से उसे लगता है, बीजेपी को पता है, अभी अमित शाह ने कहा था मध्य प्रदेश में कि जाति एक फैक्टर है और उसके बगैर हम राजनीति नहीं कर सकते। पूरा जो कांशीराम का मॉडल है, हर जाति का नेता खड़ा करना, बीजेपी उसको फॉलो कर रही है। फ़र्क इतना है कि बीजेपी फ़िलहाल एससी एसटी ओबीसी की तरफ तेज़ी से आगे बढ़ रही है, क्योंकि उसे पता है कि ओबीसी की संख्या 50% से ज़्यादा है। अगर वो उसको साथ लेती है तो उसे फिर बहुत ज़्यादा इधर उधर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। वहीं ओबीसी लीडरशिप वाली जो पार्टियां हैं वो देखते हैं कि सवर्ण समाज को साधने में लगी है। नतीजा आपके सामने है। लेकिन एक जो बड़ा आरोप है, नरेंद्र मोदी ने जो कहा था कि सपा में, बसपा में, आरजेडी में, जेएमएम में, इन पार्टियों में दूसरे युवाओं के लिए कितना मौका है। उनका राष्ट्रीय अध्यक्ष भी फिक्स है, उनका मुख्यमंत्री कैंडिडेट भी फिक्स है, तो जो बाकी के युवा राजनीति में आते हैं आखिर वो क्या करेंगे? फिलहाल इस मुद्दे पर बीजेपी लीड करती हुई दिख रही है और ओबीसी एक बड़ा तबका है और वो कोशिश कर रही है कि ओबीसी को जोड़ा जाए। लेकिन एक बात तो है कि ओबीसी कम्युनिटी में सोशली और पॉलिटिकली बहुत ज़्यादा जागरूकता आई है और वो अपने हक अधिकार की बात तमाम पॉलिटिकल पार्टी में रह के करने लगे हैं। अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। कैमरा पर्सन आशीष के साथ shambhu कुमार सिंह, National Dastak, दिल्ली।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।